बरेली से बड़ी खबर सामने आ रही है। बरेली सेंट्रल जेल में बंद माफिया अतीक के भाई अशरफ के गुर्गे सद्दाम को बरेली जेल से बदायूं की जेल में शिफ्ट कर दिया गया है। वहीं माफिया अतीक के गुर्गे अतिन को रामपुर जेल में शिफ्ट किया गया है। बरेली जेल में पहले से ही अतीक अशरफ गैंग के कई गुर्गे सजा काट रहे हैं। ऐसे में माफिया के दोनों गुर्गों को अब अलग अलग जेलों में रखा जाएगा। एक साथ रहकर सद्दाम और अतिन अशरफ गैंग को दोबारा सक्रिय न कर दें, इसलिए दोनों को अब अलग अलग जेलों में भेजा गया है। माफिया अतीक अशरफ के खात्मे के बाद अशरफ का साला सद्दाम बरेली पुलिस के निशाने पर आ गया था। प्रयागराज से लेकर बरेली तक हुई तफ्तीश में कड़ी से कड़ी जुड़ती गई और माफिया के रिश्तेदार सद्दाम पर पुलिस का शिकंजा भी कसता गया। महीनों फरार रहने के बाद एसटीएफ ने दिल्ली से सद्दाम को गिरफ्तार कर लिया था। सद्दाम दिल्ली में अपनी प्रेमिका से मिलने आया था। इससे पहले सद्दाम के सऊदी अरब या किसी और देश भाग जाने की चर्चाएं भी सामने आई थीं। सद्दाम अतीक अशरफ गैंग की मजबूत कड़ी था। बरेली जेल में माफिया अशरफ को जेल कर्मियों से मिलकर सुख सुविधाएं उपलब्ध कराने के आरोप में सद्दाम को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस को आशंका थी कि सद्दाम जेल में रहकर गैंग के दूसरे सदस्यों से साठगांठ करके दोबारा गैंग को सक्रिय कर सकता है, इसलिए अब दोनों गुर्गों को अलग अलग जेलों में भेज दिया गया है। माफिया के गुर्गों के दूसरे जेलों में शिफ्ट होने के बाद अब बरेली जेल प्रशासन का सिरदर्द भी खत्म हो गया है। इससे पहले अलग बैरक में रखने पर सद्दाम ने जेल अधिकारियों से आपत्ति भी जताई थी। सद्दाम ने कहा था कि उसे दूसरे कैदियों के साथ रखा जाए, लेकिन जेल प्रशासन ने सद्दाम को अलग बैरक में रखकर तन्हाई काटने का आदेश जारी रखा था। जेल में रहने से लेकर खाने पीने तक की बातों पर सद्दाम बार बार जेल अधिकारियों के सामने डिमांड रख रहा था। इस बीच सद्दाम ने जेल में अपने कई करीबियों से मिलने की इच्छा जताई थी। इनमें प्रयागराज के कई लोग शामिल थे, जिसके बाद जेल प्रशासन और पुलिस ने 10 लोगों की सूची बनाकर जांच के लिए प्रयागराज पुलिस को भेजी थी। सद्दाम की अलग अलग डिमांड जेल अधिकारियों के लिए दिन पर दिन सिरदर्द बनती जा रही थी। ऐसे में सद्दाम और अतिन की दूसरे जेलों में रवानगी के बाद अब बरेली जेल प्रशासन ने राहत की सांस ली है।